गाइस आज बनाएँगे पिंडी छोले। ये वाले छोले आप छोले भटूरों में, छोले चावल, छोले पूरी, छोले की कोई भी मतलब आपने वैसे रेसिपी अगर बनानी है तो ये छोले आप ट्राई कर सकते हैं। ऑल ओवर इंडिया ये छोले फ़ेमस होते हैं। तो आपने क्या करना है, आपने लेना है एक कुकर, उसमें डालना है बहुत सारा कुकिंग ऑयल और कुछ खड़े मसाले। खड़े मसाले आप अपनी मर्ज़ी से कोई भी डाल सकते हैं, लेकिन बड़ी इलायची और दालचीनी का टुकड़ा ज़रूर डालिएगा, क्योंकि उससे फ्लेवर खुशबू बहुत अच्छी आती है। और इसमें जाएगा जीरा और थोड़ा सा हींग। अब इनको हम मसालों को अच्छे से भून लेना है, एक खुशबू आने लगेगी। उसके बाद मैंने तीन बड़े साइज़ के टमाटर लिए हैं, उनको मैंने काट लिया था बारीक और उनको मैं भून रही हूँ। भूनने का मतलब इतना भूनना है कि उनसे टमाटरों से तेल अलग हो जाना चाहिए, इतना आपको भून लेना है। और गाइस आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि हमारे टमाटर जले नहीं। अब मैंने तीन टमाटरों की प्योरी बना ली थी, उसको भी मैं डाल रही हूँ। अगर आपको फ्लेवर अच्छा चाहिए मार्केट वाला तो आपको टमाटर दोनों तरह के यूज़ करने होंगे और टमाटरों से तेल अलग होने तक हमें अपने मसाले को भून लेना है। उसके बाद इसमें जाएँगे थोड़े से मसाले, हल्दी पाउडर, गरम मसाला और चना मसाला, छोले मसाला मार्केट में आपको मिल जाएगा। नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। धनिया पाउडर, काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, इन सभी मसालों को आपको भून लेना है। गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम रखना है, हाई मत करना, मसाले जल जाएँगे। मसालों से देखिए तेल हो गया है अलग। अब मैंने इसमें अपने उबले हुए बॉयल छोले डाल दिए हैं। छोलों को मैंने कैसे उबाला था, छोले डाले, उसके बाद मैंने उसका डबल पानी डाला, उसमें थोड़ा सा नमक डाला और अनार के छिलके डाल के पाँच से छः सीटी आने तक मैंने अपने छोले उबाल लिए थे। छोले उबालने का प्रोसेस सभी को पता होता है, इसलिए आप उस तरह उबाल लीजिए। और अब मैंने इसमें डाला है थोड़ा सा पानी और नमक, थोड़ा सा काला नमक भी मैंने इसमें ज़रूर डाला था। काला नमक फ्लेवर के साथ साथ डाइजेशन में भी बहुत अच्छा होता है। तीन से चार सीटी आने तक आप उसको अच्छे से पका लीजिएगा। और अब अपने अपने <clears throat> कुकर का प्रेशर हमने किया है रिलीज़। देखिए चोल छोले हमारे हो गए हैं बिल्कुल तैयार। एक बहुत सुंदर सा इन पे आ गया है कलर। आप इसको अच्छे से एक बार चला दीजिएगा। हमारे छोले बिल्कुल तैयार है। एक बार आप चेक कर लीजिएगा कि छोले में किसी तरह की कोई कमी नहीं हो। और अब इसमें जाएगा थोड़ा सा धनिया पत्ता, श्रद्धा अनुसार जितना आपको पसंद है आप उतना डालिए। तैयार है हमारे पिंडी छोले, जो चावल के साथ, भटूरे के साथ या किसी भी चीज़ के साथ आप एंजॉय कर सकते हैं। पूरी पराठा रेसिपी हर चीज़ के साथ। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और शेयर भी कर देना। एंजॉय करो, बाय।